Hello everyone, welcome back to my channel. So guys, इस वीडियो में हम लोग Vnet पेयरिंग करके देखेंगे। Virtual Network पेयरिंग के लिए हमें एक से ज़्यादा Virtual Network बनाने होंगे। तो इस लैब में मैं दो Virtual Network बनाने वाला हूँ, okay, in same region. Okay, तो यहाँ पर हम पोर्टल पे लॉगिन करेंगे। आप यहाँ से सर्च करेंगे Virtual Network, ओके, ये आपका Virtual Network आ गया। नहीं तो आप यहाँ से ऑल सर्विसेज में भी जाके आप जो है Virtual Network सर्च कर सकते हैं। यहाँ से Vnet भी आप सर्च करेंगे तो भी Virtual Network पे आएगा वो। ओके, तो Vnet पे हम लोग गए, यहाँ पर मैं ऐड करता हूँ और मेरे पास कोई रिसोर्स ग्रुप नहीं है तो मैं एक रिसोर्स ग्रुप बना देता हूँ, लेट से संदीप वन। ओके, ओके करता हूँ और मैं इसको दे देता हूँ Vnet zero one और मेरा ईस्ट यूएस रीजन में रहेगा। नेक्स्ट जाता हूँ आईपी एड्रेसिंग में, तो यहाँ पर मैं कोई भी एक एड्रेस स्पेस दे देता हूँ और मैं बाय डिफ़ॉल्ट फ़िलहाल यही रहने देता हूँ ten dot one dot zero dot sixteen वाला। मैंने एक लार्ज एड्रेस स्पेस ले लिया है ताकि मैं इन फ्यूचर अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से सबनेट्स में ब्रेक कर सकूँ एक बड़े नेटवर्क को। मैं आईपी एड्रेसिंग का ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप अगर आपने नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को देखिए। ओके, मैं करता हूँ नेक्स्ट। ये बैस्टन होस्ट के बारे में मैं आपको आने वाले वीडियोज़ में बताऊँगा। डीडॉस प्रोटेक्शन और फायरवॉल के बारे में मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो आप वो वीडियो देखिए। मैं करता हूँ नेक्स्ट और रिव्यू प्लस क्रिएट पे क्लिक करता हूँ और इसको क्रिएट पे क्लिक करता हूँ। ओके, तब तक जो है हम एक काम करते हैं, एक और Virtual Network बनाते हैं। तो मैं यहाँ से Vnet सर्च करता हूँ, यहाँ से Vnet सर्च करता हूँ और मेरा एक Virtual Network बन चुका है। मैं अब दूसरा Vnet बनाता हूँ। यहाँ से मैं एक और रिसोर्स ग्रुप बना देता हूँ, लेट से संदीप टू करके रिसोर्स ग्रुप बना देता हूँ और मैं इसको दे देता हूँ Vnet zero two. Okay, और इसको मैं सेम रीजन में रखता हूँ, जो कि मैंने बताया था कि Vnet पेयरिंग आपका सेम रीजन में होता है। ओके, आईपी एड्रेस में जाता हूँ, यहाँ पर मैं इसको बाय डिफ़ॉल्ट ये जो है इसको या फिर डिफरेंट आईपी दे देता हूँ मैं, लेट से एक one ninety two dot one sixty eight dot zero dot zero forward slash sixteen का मैं दे देता हूँ इसको। सबनेट यहाँ पर मैं ऐड कर देता हूँ और मैं दे देता हूँ लेट से डिफ़ॉल्ट दे देता हूँ इसको, और सबनेट मैं बना देता हूँ one ninety two dot one sixty eight dot one dot zero forward slash twenty four. Okay, और मैं कर देता हूँ ऐड, मेरा सबनेट बन गया है। Next next review plus create पे करता हूँ।
और इसको जो है क्रिएट करता हूँ। ओके, तो मेरा ये दो Virtual Network बन चुके हैं। ओके, अब मुझे जो है इन दोनों Virtual Network में दो वीएम भी बनाने पड़ेंगे ताकि मैं आपको कनेक्टिविटी भी दिखा सकूँ। ओके, तो उसके लिए मैं एक काम करता हूँ, वर्चुअल मशीन बना देता हूँ। एक जो मैंने संदीप वन करके रिसोर्स ग्रुप बनाया था और जो मेरा और एक दूसरा वीएम बनाए बनाऊँगा मैं जो संदीप टू के अंदर बनाना है मुझे। ओके, तो मैं तब तक के लिए वीडियो को पॉज करता हूँ, मैं वीएम बना देता हूँ और फिर उसके बाद मैं रिज्यूम करता हूँ। ओके, सो गाइज मैंने जो है दो वीएम बना चुका हूँ। एक वी एम ज़ीरो वन है और दूसरा आपका वी एम ज़ीरो टू है। वी एम ज़ीरो टू आपका जो है Vnet ज़ीरो टू को कनेक्ट है और इसका private I P one ninety two one sixty eight one dot four है। और वी एम ज़ीरो वन जो है आपका Vnet zero one virtual network पे कनेक्ट है जिसका private I P ten dot one dot zero four है। मैं दोनों वी एम पे लॉगिन कर चुका हूँ। ये मेरा वी एम ज़ीरो वन है, ये देखिए, और ये मेरा वी एम ज़ीरो टू है और दोनों का प्राइवेट I P और Virtual Network दोनों अलग अलग है। तो देखिए बाय डिफ़ॉल्ट ये वी एम ज़ीरो वन से वी एम ज़ीरो टू का I P ping नहीं होना चाहिए। ओके, तो चलिए मैं वी एम ज़ीरो वन पे लॉगिन हूँ और मैं इसका प्राइवेट I P क्या है one ninety two one sixty eight one dot four. तो मैं इसको यहाँ से पिंग करने की कोशिश करता हूँ, ping one ninety two dot one sixty eight dot one dot four. Okay, तो ये देखिए ये जो है, सॉरी ओके I P मैंने गलत डाला है, मैं इसको ऐसे करता हूँ तो ये देखिए पिंग नहीं हो रहा है। ओके, तो मतलब क्या है कि दो अलग-अलग Virtual Network में है जो कि पिंग नहीं हो रहा है। उसी तरह मैं वी एम ज़ीरो टू से आ, इसको पिंग करता हूँ, किसको, वी एम ज़ीरो वन के I P को। तो वी एम ज़ीरो वन का प्राइवेट I P क्या है, ten dot one dot zero dot four, ten dot one dot zero dot four. Okay, नहीं पिंग हो रहा है। तो चलिए एक काम करते हैं, हम दोनों का फायरवॉल भी जो है डिसेबल कर देते हैं। मे भी हो सकता है फायरवॉल की वजह से हो रहा हो। तो हम जाते हैं विंडोज़ फायरवॉल पे और ओके ये ऑन है तो मैं इसको टर्न ऑफ कर देता हूँ। वी एम ज़ीरो टू पे मैंने टर्न ऑफ कर दिया है और मैं वी एम ज़ीरो वन पे भी जाके इसको ऑफ कर देता हूँ। ओके, तो मैं यहाँ पर गया, स्मॉल में गया, विंडोज़ फायरवॉल में गया, यहाँ पर भी जाके मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। ओके, अब मैं पिंग मार के देखता हूँ कि क्या होता है। वी एम ज़ीरो वन से मैं अभी वी एम ज़ीरो टू को पिंग कर रहा हूँ तो ये देखिए पिंग नहीं हो रहा है। उसी तरह वी एम ज़ीरो टू से वी एम ज़ीरो वन के I P को पिंग करता हूँ तो नहीं हो रहा है। ओके, तो <coughs> अब हमें करना है पेयरिंग। अगर दो वर्चुअल मशीन के बीच में अगर हमें कम्युनिकेट कराना है जो कि सेम रीजन में है लेकिन Virtual Network अलग-अलग, अलग-अलग Virtual Network को कनेक्ट है और अलग-अलग उनका आईपी एड्रेस है, तो हम क्या करेंगे, हम Virtual Network पे जाएंगे और हमें क्या करना है, Vnet ज़ीरो वन को Vnet ज़ीरो टू से पेयरिंग करनी है। तो हम किसी भी एक Virtual Network पे जाते हैं, ओके, तो मैं लेट से मैं इस वीनेट ज़ीरो वन पे चला गया। यहाँ पर जाके आप नीचे आएंगे तो ये देखिए आपको आ रहा है पेयरिंग। ओके, मैं अब पेयरिंग पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर अभी फ़िलहाल कोई भी पेयरिंग नहीं है। ओके, मैं ऐड पे क्लिक करता हूँ। अब ये बोलता है कि नेम आप वीनेट जो आप पेयरिंग करें उसका नाम दो, तो मैं देना चाहता हूँ वीनेट ज़ीरो वन से वीनेट ज़ीरो वन से मैं कह रहा हूँ वीनेट ज़ीरो टू, इसका नाम दे रहा हूँ मैं। बाय डिफ़ॉल्ट में यही रहने दूंगा। ओके, सब्सक्रिप्शन मेरा ऑटोमेटिकली आ गया। कौन से वीनेट को आपको पेयर करना है, ये बोलता है कौन से Virtual Network को पेयर करना है। मैं कह रहा हूँ कि मेरा वीनेट ज़ीरो टू को पेयर करना है। ओके, अब ये बोलता है कि Virtual Network जो टू जिससे आप पेयरिंग करो उसका नाम दो, तो मैं इसको देता हूँ वीनेट। अब मैं नाम क्या दे रहा हूँ, वीनेट ज़ीरो टू से वीनेट ज़ीरो वन को पेयर करें। यानी कि ये क्या करेगा, मैंने एक Virtual Network पे सेलेक्ट करके पेयरिंग कर रहा हूँ तो यहीं से ये two way two way pairing कर देगा। यानी कि Virtual Network पेयरिंग में आपका सिर्फ वन वे नहीं होता, टू वे पेयरिंग किया जाता है, तो ही आपका जो वर्चुअल मशीन है आपस में एक दूसरे से बात कर पाएंगे। तो मैंने क्या बोला कि भाई यहाँ से वहाँ पेयर कर, और यहाँ नीचे क्या बोला कि उधर से ज़ीरो टू वीनेट से ज़ीरो वन पे पेयर कर। ओके, बाय डिफ़ॉल्ट में ये सब रहने दूंगा और मैं इसको करूँगा ओके। तो आप देखेंगे कि मेरा अभी जो है वीनेट पेयरिंग इनिशिएट हो जाएगा और मेरे जो वीएम्स हैं वो आपस में बात करने लगेंगे। मैं इसको ओके क्लिक करता हूँ। ओके, ये देखिए अभी मैं नोटिफिकेशन में जा रहा हूँ तो दो Virtual Network पेयरिंग हो रहा है, यानी कि इतना फ्लेक्सिबिलिटी है हमें कि हम एक ही जगह से हम लोग जो है टू वे दोनों तरफ का Virtual Network पेयरिंग कर सकते हैं यहाँ पर। यानी कि वीनेट वन से वीनेट टू पे पेयरिंग हो रहा है और वीनेट टू से वीनेट वन पे पेयरिंग हो रहा है। ओके, तो अब मैं तब तक यहाँ पर पिंग लगा के देखता हूँ कि क्या होता है। सॉरी, ये मैंने गलत कर दिया इसको। ये देखिए अब मेरा पिंग होने लगा कहाँ से, वी एम ज़ीरो वन से वी एम ज़ीरो टू, और मेरा वी एम ज़ीरो टू से वी एम ज़ीरो वन को पिंग करके देखता हूँ तो ये देखिए मेरा जो है अब पिंग स्टार्ट हो गया है। तो मेरा क्योंकि Virtual Network मेरा सेटअप भी हो गया यहाँ पर। देखिए अगर मैं वी नेट ज़ीरो टू पे जाके पेयरिंग चेक करूँगा तो वहाँ पर भी आपका बन चुका होगा। तो क्योंकि हमने एक ही जगह से दोनों जगह का पेयरिंग कर चुके हैं। सो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीनेट पेयरिंग समझ में आ गया होगा। आ, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो आप प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए लैब के साथ या टॉपिक के साथ। Thank you for watching this video.